Hello friends, welcome back to my channel learn with fun together. I am Sangeeta. आज के इस वीडियो में मैं कुछ एक्टिविटीज़ लेके आई हूँ जिससे कि बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट होता है, बच्चे का Concentration बढ़ता है। जिन बच्चों को मेरी मिरर इमेज वाली प्रॉब्लम है उन बच्चों की वो प्रॉब्लम सॉल्व होती है। इससे क्या बच्चों का फोकस बढ़ता है प्रॉब्लम को लेके। एंड इस तरह की जब एक्टिविटी आप कराते हैं तो बच्चे की लर्निंग पावर बढ़ती है, वो लर्निंग में इंटरेस्ट लेता है। इस तरह की एक्टिविटी बच्चे के ब्रेन को शार्प करती है। सो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे जैसे कि आपने ज़ीरो काटा बचपन में खेला होगा कि ज़ीरो काटा, एक एक बॉक्स में हम ज़ीरो बनाते हैं, एक में काटा, एक में ज़ीरो। सो इस तरह से मैंने कुछ वर्कशीट बनाई है। जैसे कि यहाँ पे बच्चा जे बनाता है तब उल्टा बनाता है। नर्सरी क्लास में जब बच्चा एंट्री करता है तो जे को उल्टा बनाता है। कुछ बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, लेकिन कुछ बच्चे इसको समझ नहीं पाते कि कैसे उसे बनाएं। तो इस तरह की जब आप गेम बच्चे के साथ खेलेंगे ना तो बच्चा ये वाली प्रॉब्लम से ईजिली निकल जाता है। जैसे कि यहाँ पे जे रखा है, यहाँ पे एस है, तो आप जो इजी जो आपको लगता है ना कि बच्चे के साथ यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है, वो वाला आप लीजिए और जहाँ आपको प्रॉब्लम लगती है वो बच्चे को दीजिए। और जी जीरो काटा वाला सेम गेम खेलना है। जैसे लाइक दिस, यहाँ पे आपने जे बच्चे को लिखने के लिए देना है और आपको यहाँ पे एस लिखना है। यहाँ पे बच्चा फिर से जे लिखेगा और यहाँ पे आप एस लिखेंगे। बच्चा यहाँ पे जे लिखेगा, आप यहाँ पे एस लिखेंगे। फिर बच्चा यहाँ पे जे लिखेगा, आप यहाँ पे एस लिखेंगे। बच्चा यहाँ पे जे लिखेगा, आप एस लिखेंगे। सो फाइनली हुआ क्या है, यहाँ पे बच्चे ने विन किया है और आप यहाँ पे हारे हो। आपको हारना ही है इस गेम में। आपको थोड़ा फनी लग रहा होगा कि मैं हम क्यों हारे। यहाँ पे एक यही हमारा प्लस पॉइंट है कि हम जब बच्चे को जिता देते हैं ना किसी भी गेम में कि भैया आप जीत गए हो, तो बच्चे को बहुत अच्छा लगता है, उसे खुशी मिलती है और कहते हैं कि चलो नेक्स्ट गेम भी खेलते हैं। तो इस तरह की एक्टिविटी जब आप बना के देते हैं ना बच्चे को, इस तरह का गेम जब बच बना के देते हैं तो बच्चे की मिरर इमेज बिल्कुल वॉश हो जाती है, वो मिरर इमेज बनाना छोड़ देता है। लाइक बच्चा सेवन में जो है ना मिरर इमेज बनाते हैं कुछ बच्चे, उन बच्चों के लिए ऐसे ही दे सकते हैं कि बच्चा सेवन लिखेगा एंड आप लिखेंगे हमेशा नाइन लिखेंगे। इसमें भी आपको सेम करना है कि बच्चे को ही जिताना है। जैसे ही बच्चा विन होता है तो उसे बहुत अंदर से खुशी मिलती है और वो फिर से आपको कहेगा कि मुझे ये गेम खेलना है। यहाँ पे आपने इंग्लिश की प्रॉब्लम सॉल्व की है, यहाँ पे आप मैथ्स की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पे क्या है ना, आप एक ए को देके, खाली एक ए अनार को देके ही आप बहुत सारी चीज़ें सिखा रहे हो। जैसे आ सिखा रहे हो, ओ सिखा रहे हो, आऊ सिखा रहे हो, अंग सिखा रहे हो और आहा भी सिखा रहे हो। तो इस तरह के बहुत सारे जो है ना अक्षर बच्चा सीख जाता है। इस तरह के बहुत सारे ना लेटर्स सीख जाता है बच्चा इस तरह की एक्टिविटीज़ से। तो जैसे यहाँ पे बच्चा ए ही लिख रहा है तो उसे ऊ भी बनाना आ रहा है और ऊ भी बनाना आ रहा है है ना। आप ई बनाते जाइए और वो उ ए बनाता जाएगा। तो इससे ना बच्चे को बहुत सारी चीज़ें सीख जाता है, जैसे कि ए भी बच्चे ने सीखा है, आ भी सीख लिया है, ऊ भी सीखा है, ऊ भी सीखा है। जैसे कि सारे के सारे क्या बनते हैं ना, ऐसे ही बनते हैं। ए भी ऐसे ही बनता है, ये वाला पार्ट हटा दे तो ये ऊ बन जाता है, या फिर इसके पीछे ऐसे लगा देते हैं तो ओ ओ बन जाता है। फाइनली यहाँ पे क्या कर रहे हैं ना, हम बच्चे को सिखा रहे हैं थ्रू द Games. फिर इसके बाद आता है ये वाला। यहाँ पे हम क्या है ना, एवरीडे बच्चे को कलर चेंज करके देंगे। जिन बच्चे को अभी कलर सीख रहे हैं वो करना उन बच्चे के लिए कि वो कलर की पहचान कैसे करे। जैसे यहाँ पे टू ग्रीन फिल किए हैं, जैसे रेड है, तो हम यहाँ पे बच्चे को आ, क्या करते हैं ना, बच्चे को ऐसे ग्रीन कलर करने के लिए देंगे। तो बच्चे का जब बॉक्स बन जाता है ना, ऐसे बच्चा अगर बॉक्स अपना बना लेता है तो उसे लगता है कि वो बहुत हैप्पी होता है। अगेन फिर इसी तरह से आप शेप्स दे सकते हैं, जैसे यहाँ स्टार है, यहाँ सर्कल है, तो शेप्स भी जो नर्सरी या केजी क्लास के बच्चे हैं ना, उन्हें ईजिली लर्न हो सकती है। इसी तरह से आप बॉक्स बना के दीजिए जहाँ आपके बच्चे को प्रॉब्लम है, जिस लेटर को, जिस वर्ड को लिखने में बच्चे को प्रॉब्लम है, जिस नंबर को लिखने में बच्चे को प्रॉब्लम है, वो सारी की सारी प्रॉब्लम को फोकस करके आप इस तरह की वर्कशीट बना के दीजिए, ये बहुत हेल्पफुल होती है। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे एक और वर्कशीट बनाई है जो कि एक्टिविटी है, ये भी एक गेम है। Through the activity, through the game बच्चा क्या करेगा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट ढूंढेगा। जैसे कि यहाँ पे है find the objects in the given picture and circle them. जैसे यहाँ पे कैट है तो यहाँ पे बच्चे कैट को देखेगा, कैट को सर्कल लगाएगा। कैप सभी बच्चों ने पहनी हुई है, कैप को सर्कल लगाएगा। कैंडल सिक्स नंबर है, बच्चा फोकस करेगा। यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि बच्चा फोकस कर रहा है, प्रॉब्लम पे फोकस कर रहा है, प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, बच्चे का Concentration बढ़ रहा है यहाँ पे। तो इस तरह की एक्टिविटी है ना बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है, उसका ब्रेन ना बहुत शार्प होता है इस तरह की वर्कशीट करने से। इसके बाद बच्चा इस तरह से जब सभी चीज़ों को सर्कल कर लेता है ना तो ये उसका कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पे आप इस तरह की वर्कशीट बना सकते हैं या कोई भी बुक है बच्चे के पास, उस तरह की बुक से आप कटिंग लेके बना सकते हैं। इसके बाद फिर मैंने एक और वर्कशीट रखी है, ये उन बच्चों के लिए है जो स्टार्टिंग में नर्सरी क्लास में एंट्री करते हैं, जिनको सीक्वेंस हम सिखाते हैं बच्चे को। जैसे कि यहाँ पे मैंने खाली बॉक्स रखा था, ये ये यहाँ पे टू है, यहाँ थ्री है, यहाँ फोर है। यहाँ पे बच्चा वन लिखता है, यहाँ पे फोर के आफ्टर फाइव आता है, यहाँ पे बच्चा फाइव लिखेगा, यहाँ पे सेवन बच्चा लिखेगा, एट नाइन टेन और यहाँ पे टू। तो इस तरह से क्या ना बच्चे को सीक्वेंस पता चल रही है। क्या पता चल रही है? सीक्वेंस पता चल रही है कि यहाँ पे one two three four, four five six seven, seven eight nine ten, one two three four. तो बच्चे को सीक्वेंस बनानी आ रही है। इसी तरह से यहाँ पे क्या है, ए के आफ्टर बी आता है, A B C D E F G H I J K L M N O P. तो इसके बाद क्या आएगा, खाली बॉक्स में क्या आएगा? जब हम इस तरह का बच्चे को देते हैं तो बच्चा उसे प्रॉब्लम को फोकस करता है और उसे करने की कोशिश करता है। ये बच्चा केजी क्लास का भी बच्चा इसे कर सकता है। आ, ये फ-, फ़र्स्ट क्लास के बच्चे जो क्लास वन में एंट्री किए हैं वो भी कर सकते हैं। क्या है ना, वो जो सर्च कर रहे हैं कि इसके ये बॉक्स में क्या प्रॉब्लम है, जैसे ए सी डी देखेगा तो बच्चा यहाँ पे देखेगा कि क्या आएगा, यहाँ पे ए ई ई है तो उसे पता चलेगा कहाँ है, यहाँ पे क्या आएगा। तो इस तरह की प्रॉब्लम से बच्चा फोकस करना शुरू कर देता है और वो प्रॉब्लम को सॉल्व करना शुरू कर देता है। उसका यहाँ पे क्या है ना, ब्रेन उसको बूस्ट कर रहा होता है कि तुम ढूंढो कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पे ये एक और वर्कशीट है, जैसे कि help John to reach the Ted, teddy. यहाँ पे टेडी है, टेडी तक जोन पहुँचेगा, कैसे पहुँचेगा, ये हमने एरो दिया है बच्चे को। जैसे ये डाउन जा रहा है बग वाला एरो, ये, अ, बी वाला एरो है जो ये, अ, लेफ्ट जा रहा है, ये वाला एरो राइट साइड जा रहा है, ये अप जा रहा है। तो यहाँ पे बच्चा क्या देखेगा कि जो, अ, बग है, यहाँ पे बच्चा बग देखेगा, बग वाले के साथ क्या है, डाउन एरो है, तो बच्चा डाउन वाले को फॉलो करेगा। फिर वो देखेगा ऑक्टोपस वाला है तो ऑक्टोपस वाले से वो इधर उसे, अ, करेगा एरो को, और यहाँ पे फिर वो देखेगा बग है तो वो डाउन जाएगा, बी है तो फिर वो, अ, इधर, अ, राइट जाएगा। एंड फिर फिर से यहाँ पे देखेगा कि वो यहाँ पे ये बग है तो डाउन, यहाँ पे क्या है, उसे टैबी जो टैडी है वो मिल गया है। सो इस तरह की वर्कशीट बनाएंगे आप और इस तरह की जब एक्टिविटी आप कराते हैं बच्चे को तो बहुत इंटरेस्ट लेता है और उसका माइंड शार्प होने लग जाता है। इस तरह की वर्कशीट उन बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल होती है जो मिरर इमेज बनाते हैं। प्लीज़ ये वर्कशीट करा के देखिए और देखिए कि इसका बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है। बच्चे इमर, मिरर इमेज टोटली बनाना बंद कर देता है और उसको बहुत मज़े आते हैं इस वर्कशीट को करने में। अगर आपको, अ, ये वर्कशीट लेनी है तो मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, आप वहाँ से ले सकते हैं। Because, अ, अब जो टाइम है बहुत, मतलब ऐसा टाइम है जब हम वर्कशीट नहीं बना सकते हैं, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। सो फ्रेंड, I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.